नमस्ते everyone, my name is Nalini and welcome to my kitchen. रुकिए, जाइएगा नहीं, आज का वीडियो सच में बहुत खास है, बिल्कुल पैसा वसूल है। लास्ट में आपको बिल्कुल ठगा हुआ सा नहीं लगेगा इस वीडियो को देखने के बाद। और अब आप बना पाएंगे परफेक्ट रवा dosa, वो भी सिर्फ 5 मिनट के अंदर। उसमें कुछ ट्रिक्स हैं जो कि जल्दी आपको कोई नहीं बताता है और इस वजह से बार-बार रवा dosa उतना क्रिस्पी बाजार जैसा टेस्टी नहीं बन पाता है। तो वो सारे टिप्स और सीक्रेट्स इस वीडियो के अंदर है। होप कि मेरी मेहनत और आपको बताई गई सारी टिप्स और सीक्रेट आपके काम आए। इसके लिए ना आपको वीडियो मेरे साथ देखना होगा। तो आइए देखते हैं इंस्टेंट रवा dosa हमने कैसे बनाया। इसके लिए ना 1 कप सूजी लीजिएगा, मोटी सूजी भी चलेगी, बारीक सूजी भी चलेगी। इसके बाद 1/4 कप मैंने चावल का आटा डाला, 1/4 टीस्पून जीरा डाला और मेरे पास ये सब्जियां हैं जिसमें प्याज, कद्दूकस किया हुआ गाजर, ये देखिए इस तरीके का, और ये है करी पत्ती। करी पत्ती मेरे पास सूखी हुई थी, आप हरी इस्तेमाल कीजिएगा। धनिया मिर्च अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालिएगा। ये सारी चीज़ें इसके अंदर डाल दीजिए। वैसे एक बात बताऊं, ज़्यादातर रवा dosa में यही सब्जियां पड़ती हैं। नमक डालें स्वाद अनुसार। जितना सूजी और चावल का आटा होता है ना, उसका 4 से 5 गुना पानी जाता है, लेकिन पानी एक साथ मत डालिएगा, नहीं तो लम्स छुड़ाने में काफ़ी टाइम लगेगा। थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें। इसमें एक और सीक्रेट है जिसकी वजह से dosa का जो बाज़ार वाला कलर होता है ना, जो हल्का सा रेड येलो कलर के बीच का होता है, लो जी भाई, मैं भी बोलते बोलते मैं क्या बोल जाती हूँ, यानी कि वो जो भूरा रंग आता है ना, मैं बोलना ये चाहती हूँ कि वो कलर ना वो चीज़ डालने के बाद ही आएगी। ये देखिए, पहले आप इस तरीके से बैटर बना लीजिए, बिल्कुल रनी जैसा, ठीक है, फ्लोइंग होना चाहिए। और उसके बाद इसमें डालना है 1 बड़ा चम्मच यानी कि 1 टेबल स्पून पिसी हुई चीनी। चीनी से जहाँ अच्छा कलर आएगा, जो dosa वाला कलर होता है ना, बाजार वाला, वो साथ में इसका स्वाद भी बढ़ेगा और मिठास नहीं बढ़ेगी, घबराइएगा नहीं। बैटर रेडी है, बस ध्यान ये रखिएगा जब भी आप रवा dosa बनाएं एक के बाद एक, तो इसको चलाना ना भूलें। नीचे क्योंकि बैठ जाता है सूजी ना, फिर ऊपर सिर्फ पानी रह जाता है, सब्जियां भी नीचे रह जाएंगी। अब तवा लीजिए और उसके ऊपर हल्का सा तेल डाल करके ना किसी साफ कपड़े या टिश्यू पेपर से पूरा स्प्रेड कर दीजिए। बस ये एक बार ही आपको करना है। और जब खूब तवा गरम हो, अच्छा गरम हो, तो बस इस तरीके से बैटर ऊपर से ऐसे डालना शुरू कर दीजिए। इसमें कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है तो गोल डालें कि लंबा डालें, किसी भी तरफ से बस ऐसे डालते रहिए। ये देखिए, जहाँ ज़्यादा जगह है उसको फिल करते रहिए और एकदम से जैसे तवे पे डालेंगे छर-छर की आवाज़ आएगी। और यही अपने को चाहिए, हमें हीट को तेज ही रखना है स्टार्टिंग में। ये देखिए अच्छे से पूरा फैला लीजिए जितना बड़ा आपका तवा है। उसके बाद ये देखिए जो बड़े-बड़े छेद है ना, उसमें मैं ये डाल दे रही हूँ।
अब उसके बाद उसके ऊपर ऑयल, घी, बटर जो भी आप खाते हो उसको थोड़ा सा स्प्रेड कर दीजिए। अब इसको अच्छे से होने दीजिए। आप चाहें तो इसके ऊपर जो स्टफिंग होती है ना डोसे वाली, वो भी डाल सकते हैं, नहीं तो ये ऐसे ही अच्छा लगता है। जब ये देख रहे हैं ना स्पॉट रेड रेड सा आ गया है, तभी फ्लिप करें। लुक एट दिस, क्या कलर आया। कहा था ना कि पूरा पैसा वसूल है, आपका डेटा बर्बाद नहीं होने देगी नलिनी। और इसको साइड से स्क्रैप कर लीजिए बड़ी ही आसानी से नॉनस्टिक पे। ये देखिए बिल्कुल निकल जाता है और बड़ा बढ़िया क्रिस्पी रवा dosa बिल्कुल मिनटों में बन के तैयार होता है। मॉर्निंग में breakfast के लिए ना इससे अच्छा कुछ भी नहीं है। मुझे तो शाम को भी जब भूख लगती है ना, फटाफट मैंने सूजी घोला, थोड़ा सा चावल का आटा डाला, चावल का आटा नहीं है आप गेहूं का आटा डाल दो और प्याज डाल दो, मिर्ची डाल दो, प्याज मिर्ची तो सबके पास होता है, और ये कड़क कड़क dosa बनके रेडी हो जाता है। बस ऐसे ही मैं फटाफट तेज आंच पे सारे सूजी के ये रवा dosa बना के मैं रेडी कर लूँगी। और पता है फेस्टिवल आने वाले हैं, बहुत हो गया यार पूड़ी कचौड़ी भटूरा वही वही। आप ये रवा dosa बनाओ, सांभर ना पूरा भगोना भर बना लो, एक कुकर बना के रख लो, जो कोई आए रवा dosa दे दो, चटनी दे दो, सांभर दे दो, भाई वो खुश, क्योंकि अब पूड़ी और कचौड़ी खाने का ज़माना गया। भाई क्रिस्पीनेस आपको दिखा देती हूँ, एक फोर्क लेती हूँ, ये देखो मैं इस तरीके से कर रही हूँ ना, तो आप समझ ही गए होंगे कितना क्रिस्पी है। अगर ये लूज लूज होता तो फट जाता। और ये देखो मैं दबा रही हूँ ना अंगूठे से, कैसे पूरा paper dosa, look at this, कितना क्रिस्पी है यार। अजी आप चैनल पे नए हो तो मुझे सपोर्ट करो ना, मुझे आगे ले जाओ। आपका लाइक, कमेंट और शेयर मुझे कितना आगे ले जा सकता है, ये आपकी ब्लेसिंग्स ही होंगी अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। ऑल का बटन दबाना मत भूलिएगा, उससे हर रेसिपी सबसे पहले आप लोगों को मिलेगी। अब मैं चली इसको खाने, क्योंकि रहा नहीं जा रहा है, भूख लगी है, चार घंटे से वीडियो बना रही हूँ आपके लिए। अब मैं खाती हूँ, आप इंजॉय करो।